दोस्तों नमस्कार, आपके अपने YouTube channel Baaten Sahitya Ki पर आप सभी का एक बार पुनः हार्दिक स्वागत। मित्रों, आज हम पढ़ेंगे munshi premchand की कहानी कफ़न। मित्रों, कफ़न प्रेमचंद की अंतिम कहानी है जो चांद पत्रिका के अप्रैल 1936 के अंक में प्रकाशित हुई थी। प्रेमचंद ने इसे पहले उर्दू में लिखा था और उर्दू पत्रिका के जामिया के दिसंबर 1935 के अंक में यह छपी थी। कुछ आलोचक मानते हैं कि कफ़न हिंदी की मौलिक कहानी नहीं है, बल्कि उर्दू का तर्जुमा है। मित्रों, जैसा कि हम जानते हैं, munshi premchand उर्दू से ही हिंदी में आए थे। इनका बचपन का नाम नवाब राय था और इसी नाम से वे उर्दू में लिखा करते थे। सन 1907 से 1916 तक लगभग 9 वर्षों तक प्रेमचंद उर्दू में कहानियां लिखते रहे। हिंदी कहानी साहित्य में उनका वास्तविक रूप में प्रवेश 1917 के बाद हुआ। सन 1917 से 1936 तक लगभग 20 वर्षों तक उनकी कहानियां क्रमशः वास्तविकता की ओर विकास पाती रहीं। मित्रों, प्रेमचंद की कहानियों को ऐतिहासिक विकास क्रम की दृष्टि से तीन कालों में रखा जा सकता है। आरंभिक काल, जिसे प्रयोग काल कहा जा सकता है, सन 1920 तक, स्थायित्व काल अर्थात विकास काल 1930 तक और उत्कर्ष काल या कला का चरम विकास सन 1936 तक। पंडित विश्वनाथ प्रसाद मिश्र प्रेमचंद की कहानियों में पाई जाने वाली विचारधारा के विकास का उल्लेख करते हुए कहते हैं कि उनकी कहानियां प्रारंभिक सुधारवाद का रूप लेकर चली थी। मध्यकालीन कहानियां राष्ट्रवाद के सर्वमान्य रूप की पोषिका थीं और उत्तरकालीन कहानियां जनवाद के भारतीय परिष्कृत रूप से ओतप्रोत। उनकी प्रारंभिक कहानियों में अतीत के चित्र भी हैं, पर आगे चलकर उन्होंने गड़े मुर्दे उखाड़ना बंद कर दिया है। मित्रों, कहने का तात्पर्य यह है कि प्रेमचंद उत्तरोत्तर समाजवादी होते गए थे। इस समाजवादी विचारधारा के पीछे उनके व्यक्तित्व की स्पष्ट छाप है। उनकी कहानियों में उनका संघर्षरत जीवन प्रतिबिंबित होता है। स्वयं प्रेमचंद अपनी आत्मकहानी के प्रारंभ में इसका उल्लेख करते हैं। मेरा जीवन सपाट समतल मैदान है, जिसमें कहीं-कहीं गड्ढे तो हैं, पर टीले, पर्वतों, घने जंगलों, गहरी घाटियों और खड्डों को स्थान नहीं है। मित्रों, कुछ विद्वान प्रेमचंद की कहानियों पर यह आक्षेप लगाते हैं कि उनमें मनोवैज्ञानिकता का अभाव है, किंतु मैं कहानी कैसे लिखता हूं नामक निबंध में प्रेमचंद ने स्पष्ट लिखा है कि मेरे किस्से प्रायः किसी न किसी प्रेरणा अथवा अनुभव पर आधारित होते हैं, मगर घटना मात्र का वर्णन करने के लिए मैं कहानी नहीं लिखता। मैं उनसे किसी दार्शनिक और भावात्मक सत्य को प्रकट करना चाहता हूं, लेकिन कोई घटना कहानी नहीं होती जब तक कि वह किसी मनोवैज्ञानिक सत्य को व्यक्त ना करे। कफ़न कहानी प्रेमचंद के इसी मंतव्य को पूर्ण रूप से सत्य सिद्ध करती है। मित्रों, प्रेमचंद की कहानी कफ़न उनके उत्कर्ष काल की रचना है। कफन के संबंध में राजेंद्र यादव ने कहा है कि यह कहानी शिल्प और वस्तु के स्तर पर प्रेमचंद की कहानी कला का चरम विकास प्रस्तुत करती है। आइए मित्रों, चलते हैं मुंशी प्रेमचंद की कहानी कफन की ओर और इसे पढ़कर समझने का प्रयत्न करते हैं। झोपड़े के द्वार पर बाप और बेटा दोनों एक बुझे हुए अलाव के सामने चुपचाप बैठे हुए हैं और अंदर बेटे की जवान बीवी बुधिया प्रसव वेदना में पछाड़ खा रही थी। रह रहकर उसके मुंह से ऐसी दिल हिला देने वाली आवाज निकलती थी कि दोनों कलेजा थाम लेते थे। जाड़ों की रात थी, प्रकृति सन्नाटे में डूबी हुई, सारा गांव अंधकार में लय हो गया था। घीसू ने कहा, मालूम होता है बचेगी नहीं, सारा दिन दौड़ते हो गया, जा देख तो आ। माधव चिढ़कर बोला, मरना ही तो है, जल्दी मर क्यों नहीं जाती, देखकर क्या करूं, तू बड़ा बेदर्द है बे। घीसू ने कहा, साल भर जिसके साथ सुख चैन से रहा उसी के साथ इतनी बेवफाई। माधव कहता है, तो मुझसे तो उसका तड़पना और हाथ पांव पटकना नहीं देखा जाता। चमारों का कुनबा था और सारे गांव में बदनाम। घीसू एक दिन काम करता तो तीन दिन आराम करता। माधव इतना कामचोर था कि आध घंटे काम करता तो घंटे भर चिलम पीता, इसलिए उन्हें कहीं मजदूरी नहीं मिलती थी। घर में मुट्ठी भर भी अनाज मौजूद हो तो उनके लिए काम करने की कसम थी। जब दो चार फाके हो जाते तो घीसू पेड़ पर चढ़कर लकड़ियां तोड़ लाता और माधव बाजार में बेच आता, और जब तक वे पैसे रहते दोनों इधर उधर मारे मारे फिरते। जब फाके की नौबत आ जाती तो फिर लकड़ियां तोड़ते या मजदूरी तलाश करते। गांव में काम की कमी न थी, किसानों का गांव था, मेहनती आदमी के लिए पचास काम थे, मगर इन दोनों को उसी वक्त बुलाते जब दो आदमियों से एक का काम पाकर भी संतोष कर लेने के सिवा और कोई चारा न होता। अगर दोनों साधु होते तो उन्हें संतोष और धैर्य के लिए संयम और नियम की बिल्कुल जरूरत न होती। यह तो इनकी प्रकृति थी, विचित्र जीवन था इनका। घर में मिट्टी के दो चार बर्तन के सिवा कोई संपत्ति नहीं। फटे चीथड़ों से अपनी नग्नता को ढांके हुए जिए जाते थे। संसार की चिंताओं से मुक्त, कर्ज से लदे हुए, गालियां भी खाते, मार भी खाते, मगर कोई गम नहीं। दीन इतने कि वसूली की बिल्कुल आशा न रहने पर भी लोग इन्हें कुछ न कुछ कर्ज दे देते थे। मटर आलू की फसल में दूसरों के खेतों से मटर या आलू उखाड़ लाते और भून भान कर खा लेते, या दस पांच ऊख उखाड़ लाते और रात को चूसते। घीसू ने इसी आकाश वृत्ति से साठ साल की उम्र काट दी और माधव भी सपूत बेटे की तरह बाप ही के पद चिन्हों पर चल रहा था।
बल्कि उसका नाम और भी उजागर कर रहा था। इस वक्त भी दोनों अलाव के सामने बैठकर आलू भून रहे थे, जो कि किसी के खेत से खोद लाए थे। घीसू की स्त्री का तो बहुत दिन हुए देहांत हो गया था। माधव का ब्याह पिछले साल हुआ था। जब से यह औरत आई थी, उसने इस खानदान में व्यवस्था की नींव डाली थी। पिसाई करके या घास छीलकर वह सेर भर आटे का इंतज़ाम कर लेती थी और इन दोनों बेगैरतों का दोजक भरती रहती थी। जब से वह आई, ये दोनों और भी आराम तलब हो गए थे, बल्कि कुछ अकड़ने भी लगे थे। कोई कार्य करने को बुलाता तो निर्व्याज भाव से दुगनी मजदूरी मांगते। वही औरत आज प्रसव वेदना से मर रही थी और यह दोनों इसी इंतज़ार में थे कि वह मर जाए तो आराम से सोएँ। घीसू ने आलू निकालकर छीलते हुए कहा, जाकर देख तो क्या दशा है उसकी। चुड़ैल का फिसाद होगा और क्या? यहाँ तो ओझा भी एक रुपया माँगता है। माधव को भय था कि वह कोठरी में गया तो घीसू आलुओं का एक बड़ा भाग साफ़ कर देगा। बोला, मुझे वहाँ जाते डर लगता है। डर किस बात का है? मैं तो यहाँ हूँ ही। तो तुम ही जाकर देखो ना, माधव कहता है। घीसू कहता है, मेरी औरत जब मरी थी तो मैं तीन दिन तक उसके पास से हिला तक नहीं, और फिर मुझसे लजाएगी कि नहीं? जिसका कभी मुँह नहीं देखा, आज उसका उघड़ा हुआ बदन देखूँ, उसे तन की सुध भी तो न होगी। मुझे देख लेगी तो खुलकर हाथ पाँव भी ना पटक सकेगी। मैं सोचता हूँ, कोई बाल बच्चा हुआ तो क्या होगा? सोंठ, गुड़, तेल, कुछ भी तो नहीं है घर में। सब कुछ आ जाएगा, भगवान दें तो। जो लोग अभी एक पैसा नहीं दे रहे हैं, वे ही कल बुलाकर रुपए देंगे। मेरे नौ लड़के हुए, घर में कभी कुछ न था, मगर भगवान ने किसी न किसी तरह बेड़ा पार ही लगाया। जिस समाज में रात दिन मेहनत करने वालों की हालत उनकी हालत से कुछ बहुत अच्छी न थी, और किसानों के मुकाबले में वे लोग जो किसानों की दुर्बलताओं से लाभ उठाना जानते थे, कहीं ज़्यादा संपन्न थे। वहाँ इस तरह की मनोवृत्ति का पैदा हो जाना कोई अचरज की बात न थी। हम तो कहेंगे, घीसू किसानों से कहीं ज़्यादा विचारवान था और किसानों के विचार शून्य समूह में शामिल होने के बदले बैठकबाजों की कुत्सित मंडली में जा मिला था। हाँ, उसमें यह शक्ति न थी कि बैठकबाजों के नियम और नीति का पालन करता। इसलिए जहाँ उसकी मंडली के और लोग गाँव के सरगना और मुखिया बने हुए थे, उस पर सारा गाँव उंगली उठाता था। फिर भी उसे यह तस्कीन अर्थात तसल्ली थी कि अगर वह फटे हाल है तो कम से कम उसे किसानों की सी जी तोड़ मेहनत तो नहीं करनी पड़ती और उसकी सरलता और निरीहता से दूसरे लोग बेजा फ़ायदा तो नहीं उठाते। दोनों आलू निकाल निकाल कर जलते जलते खाने लगे। कल से कुछ नहीं खाया था।
इतना सब्र न था कि ठंडा हो जाने दे। कई बार दोनों की जबानें जल गईं। छिल जाने पर आलू का बाहरी हिस्सा तो बहुत ज़्यादा गर्म न मालूम होता, लेकिन दांतों के तले पड़ते ही अंदर का हिस्सा जबान, हलक और तालू को जला देता था और उस अंगारे को मुँह में रखने से ज़्यादा खैरियत इसी में थी कि वह अंदर पहुँच जाए, जहाँ उसे ठंडा करने के लिए काफ़ी सामान थे। इसलिए दोनों जल्द जल्द निगल जाते। हालाँकि इस कोशिश में उनकी आँखों से आँसू निकल आते। घीसू को उस वक्त ठाकुर की बारात याद आई, जिसमें बीस साल पहले वह गया था। उस दावत में उसे जो तृप्ति मिली थी, वह उसके जीवन में एक याद रखने लायक बात थी और आज भी उसकी याद ताजी थी। बोला, वह भोज नहीं भूलता। तब से फिर उस तरह का खाना और भरपेट नहीं मिला। लड़की वालों ने सबको भरपेट पूड़ियाँ खिलाई थी, सबको। छोटे बड़े सबने पूरियाँ खाई और असली घी की। चटनी, रायता, तीन तरह के सूखे साग, एक रसेदार तरकारी, दही, चटनी, मिठाई। अब क्या बताऊँ कि उस भोज में क्या स्वाद मिला। कोई रोक टोक नहीं थी। जो चीज़ चाहो, मांगो, जितना चाहो, खाओ। लोगों ने ऐसा खाया ऐसा खाया कि किसी से पानी न पिया गया। मगर परोसने वाले हैं कि पत्तल में गरम गरम गोल गोल सुवासित कचौड़ियाँ डाल देते हैं। मना करते हैं कि नहीं चाहिए, पत्तल पर हाथ रोके हुए हैं, मगर वह है कि दिए जाते हैं। और जब सबने मुँह धो लिया तो पान इलायची भी मिली, मगर मुझे पान लेने की कहाँ सुध थी। खड़ा हुआ न जाता था। चटपट जाकर अपने कंबल पर लेट गया, ऐसा दिल दरियाव था वह ठाकुर। माधव ने इन पदार्थों का मन ही मन मज़ा लेते हुए कहा, अब हमें कोई ऐसा भोज नहीं खिलाता। अब कोई क्या खिलाएगा? वह जमाना दूसरा था। अब तो सबको किफायत सूझती है। शादी ब्याह में मत खर्च करो, क्रियाकर्म में मत खर्च करो। पूछो, गरीबों का माल बटोर बटोर कर कहाँ रखोगे? बटोरने में तो कमी नहीं है। हाँ, खर्च में किफायत सूझती है। माधव पूछता है, तुमने बीस एक पूरियाँ खाई होंगी? घीसू कहता है, बीस से ज़्यादा खाई थी। माधव कहता है, मैं पचास खा जाता। घीसू कहता है, पचास से कम मैंने न खाई होगी। अच्छा पक्का था, तू तो मेरा आधा भी नहीं है। आलू खाकर दोनों ने पानी पिया और वहीं अलाव के सामने अपनी धोतियाँ ओढ़कर पाँव में पेट डाले सो रहे, जैसे दो बड़े बड़े अजगर गेंडुलिया मारे पड़े हों और बुधिया अभी तक कराह रही थी। सवेरे माधव ने कोठरी में जाकर देखा तो उसकी स्त्री ठंडी हो गई थी, उसके मुँह पर मक्खियाँ भिनक रही थी, पथराई हुई आँखें ऊपर टंगी हुई थीं, सारी देह धूल से लथपथ हो रही थी, उसके पेट में बच्चा मर गया था। माधव भागा हुआ घीसू के पास आया, फिर दोनों ज़ोर ज़ोर से हाय हाय करने और छाती पीटने लगे। पड़ोस वालों ने यह रोना धोना सुना तो दौड़े हुए आए और पुरानी मर्यादा के अनुसार इन अभागों को समझाने लगे।
मगर ज़्यादा रोने पीटने का अवसर न था। कफन की और लकड़ी की फ़िक्र करनी थी, पर घर में तो पैसा इस तरह गायब था जैसे चील के घोंसले में मांस। बाप बेटे रोते हुए गाँव के जमींदार के पास गए। वह इन दोनों की सूरत से नफरत करते थे। कई बार इन्हें अपने हाथों से पीट चुके थे चोरी करने के लिए, वादे पर काम पर न आने के लिए। पूछा, क्या है बे घिसुआ? रोता क्यों है? अब तो तू कहीं दिखलाई भी नहीं देता। मालूम होता है इस गाँव में रहना नहीं चाहता। घिसू ने ज़मीन पर सिर रखकर आँखों में आँसू भरे हुए कहा, सरकार, बड़ी विपत्ति में हूँ। माधव की घरवाली रात को गुजर गई। रात भर तड़पती रही सरकार। हम दोनों उसके सिराने बैठे रहे। दवा दारू जो कुछ हो सका सब कुछ किया। मुदा वह हमें दगा दे गई। अब कोई एक रोटी देने वाला भी न रहा मालिक। तबाह हो गए, घर उजड़ गया। आपका गुलाम हूँ, अब आपके सिवा कौन उसकी मिट्टी पार लगाएगा? हमारे हाथ में तो जो कुछ था वह सब तो दवा दारू में उठ गया। सरकार ही की दया होगी तो उसकी मिट्टी उठेगी। आपके सिवा किसके द्वार पर जाऊँ? जमींदार साहब दयालु थे, मगर घीसू पर दया करना काले कंबल पर रंग चढ़ाना था। जी में तो आया, कह दें, चल, दूर हो यहाँ से। यूँ तो बुलाने से भी नहीं आता। आज जब गरज पड़ी तो आकर खुशामद कर रहा है, हरामखोर कहीं का, बदमाश। लेकिन यह क्रोध या दंड देने का अवसर न था। जी में कुड़ते हुए दो रुपए निकालकर फेंक दिए, मगर सांत्वना का एक शब्द भी मुँह से न निकाला। उसकी तरफ़ ताका तक नहीं, जैसे सिर का बोझ उतारा हो। जब जमींदार साहब ने दो रुपए दिए तो गाँव के बनिए महाजनों को इनकार का साहस कैसे होता? घीसू जमींदार के नाम का ढिंडोरा भी पीटना जानता था। किसी ने दो आने दिए, किसी ने चार आने। एक घंटे में घीसू के पास पाँच रुपए की अच्छी रकम जमा हो गई। कहीं से अनाज मिल गया, कहीं से लकड़ी, और दोपहर को घीसू और माधव बाज़ार से कफन लाने चले। इधर लोग बाँस वांस काटने लगे। गाँव की नर्मदिल स्त्रियाँ आ आकर लाश देखती थीं और उसकी बेकसी पर दो बूंद आँसू गिराकर चली जाती थी। बाज़ार में पहुंचकर घीसू बोला, लकड़ी तो उसे जलाने भर को मिल गई है, क्यों माधव? माधव बोला, हाँ, लकड़ी तो बहुत है, अब कफन चाहिए। तो चलो, कोई हल्का सा कफन ले लें। माधव कहता है, हाँ, और क्या, लाश उठते उठते रात हो जाएगी, रात को कफन कौन देखता है? कैसा बुरा रिवाज है कि जिसे जीते जी तन ढांकने को चीथड़ा भी न मिले, उसे मरने पर नया कफन चाहिए। कफन लाश के साथ जल ही तो जाता है, और क्या रखा रहता है?
यही पांच रुपए पहले मिलते तो कुछ दवा दारू कर लेते। दोनों एक दूसरे के मन की बात ताड़ रहे थे। बाजार में इधर उधर घूमते रहे, कभी इस बजाज की दुकान पर गए, कभी उसकी दुकान पर। तरह तरह के कपड़े रेशमी और सूती देखे, मगर कुछ जचा नहीं। यहां तक कि शाम हो गई। तब दोनों न जाने किस दैवी प्रेरणा से एक मधुशाला के सामने जा पहुंचे और जैसे किसी पूर्व निश्चित व्यवस्था से अंदर चले गए। वहां जरा देर तक दोनों असमंजस में खड़े रहे। फिर घीसू ने गद्दी के सामने जाकर कहा, साहू जी एक बोतल हमें भी देना। उसके बाद कुछ चिखौना आया। मित्रों, चिखौना अर्थात शराब के साथ चक्कर खाए जाने वाला चटपटा पदार्थ। तली हुई मछली आई और दोनों बरामदे में बैठकर शांतिपूर्वक पीने लगे। कई कुज्जियां ताबड़तोड़ पीने के बाद दोनों शरूर में आ गए। घीसू बोला, कफन लगाने से क्या मिलता, आखिर जल ही तो जाता, कुछ बहू के साथ तो न जाता। माधव आसमान की तरफ देखकर बोला, मानो देवताओं को अपनी निष्पापता का साक्षी बना रहा हो। दुनिया का दस्तूर है, नहीं लोग बामनों को हजारों रुपए क्यों दे देते हैं? कौन देखता है परलोक में मिलता है या नहीं? घीसू कहता है, बड़े आदमियों के पास धन है, फूंके, हमारे पास फूंकने को क्या है? माधव कहता है, लेकिन लोगों को क्या जवाब दोगे? लोग पूछेंगे नहीं कफन कहाँ है? घीसू हंसा, अबे कह देंगे कि रुपए कमर से खिसक गए, बहुत ढूंढा मिले नहीं, लोगों को विश्वास न आएगा, लेकिन फिर वही रुपए देंगे। माधव भी हंसा इस अनपेक्षित सौभाग्य पर। बोला, बड़ी अच्छी थी बेचारी, मरी तो खूब खिला पिलाकर। आधी बोतल से ज्यादा उड़ गई। घीसू ने दो सेर पूड़ियां मंगाई, चटनी, अचार, कलेजियां। शराब खाने के सामने ही दुकान थी। माधव लपक कर दो पत्तलों में सारे सामान ले आया। पूरा डेढ़ रुपया खर्च हो गया, सिर्फ थोड़े से पैसे बच रहे। दोनों इस वक्त इस शान में बैठे पूड़ियां खा रहे थे जैसे जंगल में कोई शेर अपना शिकार उड़ा रहा हो। न जवाबदेही का खौफ था, न बदनामी की फिक्र। इन सब भावनाओं को उन्होंने बहुत पहले ही जीत लिया था। घीसू दार्शनिक भाव से बोला, हमारी आत्मा प्रसन्न हो रही है तो क्या उसे पुण्य न होगा? माधव ने श्रद्धा से सिर झुकाकर तस्दीक की, जरूर से जरूर होगा। भगवान तुम अंतर्यामी हो, उसे बैकुंठ ले जाना। हम दोनों हृदय से आशीर्वाद दे रहे हैं। आज जो भोजन मिला वह कभी उम्र भर न मिला था। एक क्षण के बाद माधव के मन में एक शंका जागी। बोला, क्यों दादा, हम लोग भी एक न एक दिन वहां जाएंगे ही? घीसू ने इस भोले भाले सवाल का कुछ उत्तर न दिया। वह परलोक की बातें सोचकर इस आनंद में बाधा न डालना चाहता था।
माधव फिर कहता है, जो वहाँ हम लोगों से पूछे कि तुमने हमें कफन क्यों नहीं दिया तो क्या कहोगे? घीसू कहता, कहेंगे तुम्हारा सिर पूछेगी तो ज़रूर। घीसू कहता है, तू कैसे जानता है कि उसे कफन न मिलेगा? तू मुझे ऐसा गधा समझता है? साठ साल क्या दुनिया में घास खोदता रहा हूँ? उसको कफन मिलेगा और बहुत अच्छा मिलेगा। माधव को विश्वास न आया, बोला, कौन देगा? तुमने तो रुपए चट कर दिए। वह तो मुझसे पूछेगी, उसकी मांग में तो सेंदूर मैंने डाला था। घीसू गर्म होकर बोला, मैं कहता हूँ उसे कफन मिलेगा, तू मानता क्यों नहीं? कौन देगा, बताते क्यों नहीं? वही लोग देंगे जिन्होंने इस बार दिया। हाँ, अब की रुपए हमारे हाथ ना आएँगे। जो जो अंधेरा बढ़ता था और सितारों की चमक तेज होती थी, मधुशाला की रौनक भी बढ़ती जाती थी। कोई गाता था, कोई डींग मारता था, कोई अपने संगी के गले लिपटा जाता था, कोई अपने दोस्त के मुँह में कुल्हड़ लगाए देता था। वहाँ के वातावरण में सरूर था, हवा में नशा। कितने तो यहाँ आकर एक चुल्लू में मस्त हो जाते थे। शराब से ज़्यादा यहाँ की हवा उन पर नशा करती थी। जीवन की बाधाएँ यहाँ खींच लाती थी और कुछ देर के लिए यह भूल जाते थे कि वे जीते हैं या मरते हैं, या न जीते हैं न मरते हैं। और यह दोनों बाप बेटे अब भी मज़े ले लेकर चुस्कियाँ ले रहे थे। सबकी निगाहें इनकी ओर जमी हुई थी। दोनों कितने भाग्य के बली हैं, पूरी बोतल बीच में है। भरपेट खाकर माधव ने बची हुई पूड़ियों का पत्तल उठाकर एक भिखारी को दे दिया, जो खड़ा इनकी ओर भूखी आँखों से देख रहा था और देने के गौरव, आनंद और उल्लास का अपने जीवन में पहली बार अनुभव किया। घीसू ने कहा, ले जा, खूब खा और आशीर्वाद दे। जिसकी कमाई है वह तो मर गई, मगर तेरा आशीर्वाद उसे ज़रूर पहुंचेगा। रोए रोए से आशीर्वाद दो, बड़ी गाढ़ी कमाई के पैसे हैं। माधव ने फिर आसमान की तरफ़ देखकर कहा, वह बैकुंठ में जाएगी दादा, बैकुंठ की रानी बनेगी। घीसू खड़ा हो गया और जैसे उल्लास की लहरों में तैरता हुआ बोला, हाँ बेटा, बैकुंठ में जाएगी। किसी को सताया नहीं, किसी को दबाया नहीं, मरते मरते हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी लालसा पूरी कर गई। वह न बैकुंठ जाएगी तो क्या ये मोटे मोटे लोग जाएँगे जो गरीबों को दोनों हाथों से लूटते हैं और अपने पाप को धोने के लिए गंगा में नहाते हैं और मंदिरों में जल चढ़ाते हैं? श्रद्धालुता का यह रंग तुरंत ही बदल गया। अस्थिरता नशे की खासियत है। दुख और निराशा का दौरा हुआ। माधव बोला, मगर दादा, बेचारी ने ज़िंदगी में बड़ा दुख भोगा, कितना दुख झेल कर मरी।
वह आंखों पर हाथ रखकर रोने लगा, चीखे मार मार कर। घीसू ने समझाया, रोता क्यों है बेटा? खुश हो कि वह माया जाल से मुक्त हो गई, जंजाल से छूट गई। बड़ी भाग्यवान थी जो इतनी जल्द माया मोह के बंधन तोड़ दिए। और दोनों खड़े होकर गाने लगे, ठगनी क्यों नैना झमकावे ठगनी। पियक्कड़ों की आंखें इनकी ओर लगी हुई थी और यह दोनों अपने दिल में मस्त गाए जाते थे। फिर दोनों नाचने लगे, उछले भी, कूदे भी, गिरे भी, मटके भी, भाव भी बनाए, अभिनय भी किए और आखिर नशे में मदमस्त होकर वहीं गिर पड़े। मित्रों, प्रेमचंद की कहानी कला का लक्ष्य सामाजिक यथार्थवाद है। मानसरोवर की भूमिका में प्रेमचंद लिखते हैं कि वर्तमान आख्यायिका मनोवैज्ञानिक विश्लेषण और जीवन के यथार्थ स्वाभाविक चित्रण को अपना ध्येय समझती है। कफन कहानी में भी उन्होंने यथार्थ चित्रण की ओर विशेष बल दिया है। राजेंद्र यादव लिखते हैं कि अंत की ओर उनके दृष्टिकोण में उल्लेखनीय परिवर्तन है और वह समाज के विभिन्न तबकों या वंशों के टाइप पात्र लेने की अपेक्षा वर्ग संघर्ष और मार्क्सीय दृष्टि से पात्रों का चुनाव करते हैं। यथार्थवादी कहानियों में हल देने का कोई आग्रह नहीं है। मित्रों, प्रेमचंद कफन में घीसू और माधव के मन की कुप्रकृतियों का चित्रण करते हैं, किंतु इसमें उनका आक्रोश कुव्यवस्था और वर्ग विषमता की ओर अधिक है। इसीलिए इस कहानी में प्रेमचंद लिखते हैं कि जिस समाज में रात दिन मेहनत करने वालों की हालत उनकी हालत से कुछ बहुत अच्छी न थी, किसानों के मुकाबले में वे लोग जो किसानों की दुर्बलताओं से लाभ उठाना जानते थे कहीं ज्यादा संपन्न थे। वहां इस तरह की मनोवृत्ति पैदा हो जाना कोई अचरज की बात नहीं थी। हम तो कहेंगे घीसू किसानों से कहीं ज्यादा विचारवान था और किसानों के विचार शून्य समूह में शामिल होने के बदले बैठकबाजों की कुत्सित मंडली में जा मिला था। मित्रों, कफन में यथार्थवाद अभिव्यक्त हुआ है। जब जमीन चली जाती है तो किसान मजदूर बन जाता है और जब मजदूरी के मिलने में अनिश्चय रहता है तो वह उपजीवी बन जाता है। घीसू और माधव इसी अनिश्चय की आशंका से अकर्मण्य हो गए हैं। कफन कहानी बुधिया के कफन की कहानी न होकर मानवीयता और मृत नैतिक बोध की कहानी है। अतः घीसू और माधव की अकर्मण्यता व्यक्तिपरक न होकर समाज परक है, जहां आजीविका की अनिश्चितता है। सामाजिक व्यवस्था के प्रति प्रेमचंद का विद्रोह भी प्रस्तुत कहानी में स्पष्ट रूप से निम्न पंक्तियों के द्वारा व्यक्त किया गया है। घीसू खड़ा हो गया और जैसे उल्लास की लहरों में तैरता हुआ बोला, हाँ बेटा, बैकुंठ में जाएगी। किसी को सताया नहीं, किसी को दबाया नहीं, मरते मरते हमारी जिंदगी की सबसे बड़ी लालसा पूरी कर गई। वह न बैकुंठ में जाएगी तो क्या ये मोटे मोटे लोग जाएंगे जो गरीबों को दोनों हाथों से लूटते हैं और पाप को धोने के लिए गंगा में नहाते हैं और मंदिरों में जल चढ़ाते हैं। मित्रों, प्रस्तुत कहानी का आधार मनोवैज्ञानिक है। घीसू और माधव के अकर्मण्य मन की गुत्थियों और उनकी भावनाओं का सजीव चित्रण किया गया है।
इस कहानी का मनोवैज्ञानिक आधार यह अनुभूति है कि आधुनिक आर्थिक व्यवस्था में सर्वहारा वर्ग कितना पतित हो सकता है। घीसू और माधव दोनों सदा के भूखे हैं। मेहनत करने पर भी उन्हें भरपेट रोटी नहीं मिलती। दूसरों को भी परिश्रम करके भूखे मरते देखते हैं। इससे उनमें अकर्मण्यता आती है, पर साथ ही पेट, भोजन और जीभ स्वादिष्ट व्यंजन मांगती है। इसीलिए वे कफन के लिए चंदा करके एकत्र रुपयों से पहले अपना पेट भरते हैं। तरह तरह के स्वादिष्ट व्यंजन और शराब पीते हैं। यही नहीं, अपने कृत्य की उपयुक्तता भी सिद्ध करते हैं। मित्रों, प्रेमचंद ने कहानी में मानव मन की दुर्बलताओं का भी कुशलतापूर्वक चित्रण किया है। उनके चरित्र प्रतीक न होकर यथार्थ जीवन में पाए जाने वाले चरित्र हैं। भूख मानव के उचित अनुचित के विवेक पर पर्दा डाल देती है। घीसू और माधव भी भूखे पात्र हैं, अतः उनके चरित्र की दुर्बलताएं उनमें बाप बेटे में भी शक दिखाती हैं। तभी तो माधव अपनी पत्नी को देखने कोठरी में नहीं जाता है, क्योंकि उसे लगता है कि यदि वह कोठरी में गया तो घीसू आलुओं का एक बड़ा भाग साफ कर देगा और इसलिए वह कहता है मुझे वहां जाते डर लगता है। मित्रों, कफन कहानी का संबंध ग्रामीण जीवन से है और इसमें चमारों के रहन सहन पर विचार किया गया है, पर साथ ही ग्राम के अन्य मेहनतकश निवासियों, किसानों की भी दशा का इसमें परिचय मिलता है। साथ ही ग्रामवासियों की प्रवृत्ति और उनकी सहृदयता और दयालुता का भी इसमें चित्रण है। किसी से घृणा भी है, पर यदि वह मांगने के लिए द्वार पर आ जाता है तो देना कर्तव्य समझकर वे कुछ न कुछ दे ही देते हैं। मित्रों, यहाँ पर रत्न कुमार सांभरिया की विवेचना का उल्लेख करना समीचीन रहेगा। रत्न कुमार सांभरिया लिखते हैं कि कहानी को ब्राह्मणवादी नजरिए से देखें तो कहानी उत्कृष्ट है, क्योंकि धर्मशास्त्रीय मर्यादाओं का पालन करते हुए कहानी में शूद्रों का चांडाल रूप प्रस्तुत हुआ है। प्रगतिशील दृष्टि से देखें तो कहानी निकृष्ट है, क्योंकि कहानी में अकल्पनीय अमानवीयता का बोध है। मित्रों, रत्न कुमार सांभरिया लिखते हैं कि व्यवहारिकता के अभाव में कफन कहानी बेदम होती जाती है। वे कहते हैं कि जन्म और मृत्यु दो ऐसे शाश्वत सत्य हैं जब मानव जाति धर्म वर्ग का भेदभाव भूलकर संवेदनशील और मानवीय हो जाती है, यदि कोई प्राकृतिक आपदा आड़े ना आए तो। कहानी के अनुसार रात के समय माधव की पत्नी बुधिया अपनी झोपड़ी में प्रसव पीड़ा से छटपटा रही थी, दर्द के मारे जोर जोर से कराह रही थी। घीसू और माधव दोनों बाप बेटे किसानों के खेतों से चुराकर लाए आलू झोपड़ी के बाहर अलाव में भून भून कर खा रहे थे। मित्रों, औरत औरत की चाहे कितनी बड़ी दुश्मन हो, वह पिछले सभी द्वेष भाव मनमुटाव भुलाकर प्रसव पीड़ा के वक्त उसे सुलझाने जरूर पहुंचती है। बिरादरी की बड़ी बूढ़ियां, देवरानी, जेठानी ऐसे अवसर पर गर्भवती महिला की बराबर निगरानी करती है।
किंतु यहाँ ऐसा कुछ देखने में नहीं आया। जबकि बुधिया की सास मर चुकी थी, ऐसी स्थिति में आस पड़ोस की स्त्रियाँ वहाँ क्यों नहीं उपलब्ध हुई, क्यों नहीं आई, यह सोचने का विषय है। रत्न कुमार सांभरिया लिखते हैं कि कितना दारुण है कि बुधिया प्रसव पीड़ा में तड़प रही थी और मोहल्ले की औरतें उसके पास नहीं आई। प्रस्तुत कहानी की अगली चूक बताते हुए रत्न कुमार सांभरिया लिखते हैं कि प्रेमचंद का जन्म बनारस के लम्हे गाँव में ज़रूर हुआ, वे गाँव में रहे भी ज़रूर, लेकिन उनको पढ़ते हुए आभास होता है कि गाँव के रीति रिवाजों, परंपराओं और लोक रीतों से उनका कोई सरोकार नहीं रहा। गाँव का बुनियादी ज्ञान तो दूर, उन्हें गाँवों के बारे में सतही बोध भी नहीं था। और यही कारण है कि अपनी सधी बुनावट के कारण ग्रामीण परिवेश से अनभिज्ञ शहरी लोगों को उनकी कहानियाँ आश्चर्य का बोध पैदा करती हैं, वहीं ग्रामीण लोगों को बिना सिर पैर की बातें लगती हैं। वे कहते हैं कि प्रेमचंद, घीसू और माधव पिता पुत्र दोनों को मृत बुधिया के लिए कफन लाने भेजते हैं। मित्रों, मृत्यु जैसे अवसरों पर भाई बंधु, सगे संबंधी मृतक के परिजनों को सांत्वना देते हैं, उनको ढाढ़स बंधाते हैं, शोक संतप्त की पीड़ा से आत्मसात करते उनकी भी आँखें रोने लगती हैं। अगर ऐसे गम के अवसर पर मृतक के परिजन कफन लाने के लिए जाना भी चाहें तो उन्हें बिल्कुल भी नहीं जाने दिया जाता। कफन लाने का काम रिश्तेदार या खून का रिश्ता रखने वाले करते हैं। प्रायः उस समय कफन के पैसे भी नहीं मांगे जाते। फिर घीसू और माधव का फाका तो सबको पता था। प्रेमचंद घीसू और माधव को कफन लेने के लिए भेजकर लोग की खिल्ली तो उड़ाते ही हैं, गाँव की चमार जाति को निष्ठुर, निर्दयी और नाकारा साबित करने का दुस्साहस भी करते हैं। बाप बेटे को गाँव के जमींदार के यहाँ बुधिया के कफन के लिए चंदा करने भिजवाते हैं। जमींदार घीसू की ओर दो रुपए फेंक देते हैं। चंदा बटोरते बटोरते दोनों के पास पाँच रुपए इकट्ठे हो जाते हैं। घीसू और माधव कफन के लिए मांगी गई इस रकम को लेकर बाज़ार जाते हैं। बाज़ार में वे कफन नहीं खरीदने के मन में यूँ ही इधर उधर टटपोले मारते फिरते हैं, खाते पीते हैं और रात होने का इंतज़ार करते हैं ताकि सस्ते से सस्ता कफन खरीद सकें। उनके चेहरे पर इस बात का कोई रंज नहीं है कि घर में लाश पड़ी हुई है। मित्रों, यहाँ एक बात और जो उचित नहीं जान पड़ती वह यह है कि माधव और घीसू आपस में बातें कर रहे हैं कि लाश उठते उठते रात हो जाएगी और रात को कफन कौन देखता है। मित्रों, प्रचलित लोक रीत के अनुसार मुर्दा चाहे किसी भी धर्म, जाति, समुदाय या वर्ग का क्यों न हो, उसे रात में जलाया ही नहीं जाता। यदि किसी की मृत्यु दिन छिपने पर हो जाती है तो लाश को रात भर रखा जाता है और दूसरे दिन मृतक का दाह संस्कार किया जाता है। इसके दो व्यवहारिक पहलू हैं। धर्म की दृष्टि से यह पाप है और अनिष्ट की श्रेणी में आता है और व्यवहार की दृष्टि से रात में दाह संस्कार करने से दिवंगत का क्रियाकर्म ठीक से नहीं हो पाता।
मित्रों, प्रोफेसर रामेश्वर शर्मा सारिका के अक्टूबर 1986 के अंक में लिखते हैं कि घीसू और माधव प्रेमचंदीय ब्राह्मण हैं। महाब्राह्मण का मृतक से रागात्मक संबंध तो नहीं होता। यहाँ तो मानवीय राग चेतना के संपूर्ण मूल्य को ध्वस्त कर प्रेमचंद घीसू माधव का समर्थन करते नजर आते हैं और उस पर तुर्रा प्रगतिशीलता का। इस कहानी में प्रेमचंद का पतन मरणोन्मुख प्रेमचंद की बुद्धि का विनष्ट हो जाना है। तो प्रस्तुत कहानी का कथानक कलात्मक, संक्षिप्त और सुगठित है। डॉक्टर लक्ष्मी नारायण लाल कहते हैं इस कहानी में जैसे कोई मनोवैज्ञानिक बिंदु ही कहानी भर में कथानक के नाम पर सूक्ष्म रेखा बन गई हो। प्रस्तुत कहानी में सर्वहारा वर्ग के दो व्यक्ति घीसू और माधव के द्वारा नैतिक पतन का बोध कराया गया है। दुखों को सहते सहते दोनों ही अकर्मण्य बन गए हैं, इसलिए मेहनती न होकर उपजीवी हो गए हैं। घर पर बुधिया मरी पड़ी है, पर उन्हें उसकी चिंता नहीं। कफन के लिए एकत्र किए गए रुपयों से पहले वे पूरी कचौरी खाते हैं, शराब पीते हैं। जीवन में पहली बार मिलने वाली तृप्ति को वे छोड़ नहीं पाते, इसलिए सब कुछ भूलकर वर्तमान में ही रम जाते हैं। इसलिए प्रेमचंद कहानी को चरम सीमा पर पहुंचाकर वहीं अंत कर देते हैं। इससे करुणा का और साथ ही उसके मार्मिक जीवन का सहज ही स्पष्ट चित्र अंकित हो जाता है। मित्रों, प्रस्तुत कहानी का शीर्षक इतिवृत्तात्मक न होकर सूक्ष्म भावों को अभिव्यक्त करने वाला है। इसमें केवल बुधिया के कफन पर ही व्यंग नहीं है, मानव की मूल प्रवृत्ति की असहायता पर भी व्यंग्य है। राजेंद्र यादव कहते हैं कि कफन अपने गहन अर्थों में बुधिया के कफन की कहानी नहीं, मानवता और मृत नैतिक बोध के कफन की कहानी है। यह उस हताशा की कहानी है जो मनुष्य के आदित्य को आदिम स्तर पर ले जाती है और जहां पर अच्छे बुरे का लोप हो जाता है। प्रस्तुत कहानी में प्रेमचंद ने मानवीय दुर्बलताओं का सफल और यथार्थ चित्रण किया है। इसके पात्र स्वाभाविक हैं और उनका आधार मनोवैज्ञानिक है। यीशु और माधव समाज की आर्थिक विषमता में शोषित वर्ग के प्रतिनिधि हैं। उनके चरित्रों में शोषित वर्ग की विपन्नता और उपजीविता साकार हो गई है। प्रस्तुत कहानी के तीन पात्र हैं, बुधिया, घीसू और माधव, जिनमें घीसू का चरित्र मुख्य है। बुधिया, घीसू और माधव का चरित्र विकसित करने के लिए कहानी में दी गई है, क्योंकि उसके निधन से ही उनके चरित्र का निखार होता है। कहानी का वातावरण सजीव और मार्मिक है। इसमें शुरू से अंत तक मार्मिक करुणा भरी पड़ी है। गरीबों की दुर्दशा और उनकी मानसिक व्यथा के सजीव आकलन से वातावरण भी कारुणिक सा हो गया है। पियक्कड़ों की दशा और मदहोशी का भी अच्छा चित्र प्रस्तुत किया गया है। आरंभ में ही वातावरण की सजीवता ध्वनित हो रही है। जाड़े की रात थी, प्रकृति सन्नाटे में डूबी हुई थी और सारा गांव अंधकार में लय हो रहा था। कहानी की भाषा सरल, सहज, अभिव्यक्तिपूर्ण और मुहावरेदार है।
इसमें आम फहम साधारण बोलचाल के शब्दों का प्रयोग किया गया है। शैली कलात्मक है छोटे छोटे वाक्य और व्यास प्रधान शैली में प्रेमचंद ने भावों की अनूठी व्यंजना की है। यह कहानी यथार्थवादी है। मनोवैज्ञानिक यथार्थ की रचना होने के कारण इसका उद्देश्य है शोषण और गरीबी से उत्पन्न अकर्मण्यता और लापरवाही उपजीविका का सच्चा चित्रण। प्रेमचंद यहाँ शोषण और अन्याय के विरुद्ध हैं। तो मित्रों, यह थी मुंशी प्रेमचंद की कहानी कफन, जिसके वाचन के साथ साथ ही हमने विभिन्न आलोचकों की दृष्टि से भी इस कहानी का विवेचन किया। आशा है आपको हमारा यह प्रयास पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ साझा करें। पीडीएफ तथा अन्य सहायता के लिए हमसे टेलीग्राम पर जुड़ें। Baaten sahitya ki चैनल को सब्सक्राइब करें और भविष्य के सभी वीडियोज की सूचना अपने तक सबसे पहले पहुंचाने के लिए घंटी वाला बटन दबाएं और देखते रहें Baaten sahitya ki. धन्यवाद।